कि अज़ में इस वीडियो में आप लोगों को फीर एक रेविट का गराब बताने बाले हूं जो कि आप लोग बच्चों के स्वेटर में डाल सकते हैं तो देखें ये दो रेविट बेठा हुआ हैं तो इसके लिए आप लोग पहले एक बाटर तैयार कीजिएगा और स्वेटर में आप लोग बेठाईएगा तो मैं आपको सिर्फ गराब बता रही हूं तो मैं इसमें 40 फंदे डाली हूं और उसमें और ये देखें रेट कलर में आप लोग उनको बताऊंगी तो सबसे पहले आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आये होंगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाले ताकि मेरा वीडियो आप लोग उनको आसानी से मिल जाए और वीडियो को लाज तक प्लीज आप लोग ज इस साइड में आपको बुर्णा है दो तेन चार पॉंच छो एक साथ एक आठ एक फंद होड ले लिजिएगा और उसके बाद पीला कलर से आप लोग पॉंच फंदे डालिएगा और रूल को आगे आप लोग लाते जाईएगा तो एक दो तीन चार पॉंच उसके बाद बीच में फिर एट कलर से दो फंदे और फिर पिला कलर से आपको तीन फंदे बुनना है और फिर बीच में आपको रेट कलर से यहाँ पर फंदे गिन लेना है आपको तो एक एक दो तीन चार पॉंच छो साथ एक आठ तो आपको फिर यहाँ पर एक दो तीन चार पॉंच छो साथ आठ फंदे रेट कलर से बीच में डालना है तो आप लोग ग्राप को अगर आप लोगों का हाथ लूज चलता होगा तो नौ नमबर पर ग्राप बनाईएगा अगर टाइट चलता होगा तो आप लोग आठ नमबर पर ग्राप बनाईएगा तो आपका बूत अच्छा ग्राप बनेगा तो बीच में हम आठ फंदे बुन लिये हैं उसके बाद फिर सेम इसी फंदे को आपको यहाँ डालना है पुछ फंदे पिला कलर से तो यह मेरा यहाँ पर दुसरा रेविट आगे बनेगा और फिर बीच में दो फंदे रेड और आगे तीन फंदे पिला कलर से और जो फंदे बचेंगे उसको हम रेड कलर से बुन लेंगा देखे फ्रेंज आप लोग दूसरी सलाई में साइट के जो चार फंदे रेड कलर हैं चार फंदे रेड कलर से बुन लियेगा और फिर एक यहाँ से आपको पिला से रेड लेना है और फिर यहाँ पर आपको तीन फंदे रेट कलर से बुनना है और फिर यहाँ पर दो एक, दो, तीन, चार, पॉंच साइड में पॉंच फंदे रेट कलर से तीन फंदे पिला कलर से और फिर दो फंदे रेट कलर से और फिर यहाँ पर पॉंच फंदे आपको पिल्या कलर से बोनना है आप लोग घूल को आगे लाते जाएगा और फिर एक फंदे आपको आगे रेड से पिला बनाना है तो ये पंच फंदे बन जाएंगे और बीच मैं यहाँ पर रेड कलर के हैं फंदे उसको हम रेड कलर से बोनेंगे और फिर यहाँ पर हम एक पिला है तो उसको हम रेट बना लेंगे और यहाँ पर जैसे आप लोग पहला रेविट में किये हैं उस तरह से आप लोग को दूसरा रेविट में इस तरह से करना है तीन फंदे पिला कलर से दो फंदे रेट कलर से और पॉच फंदे पिला कलर से देखे फ्रेंज तीसरी सलाई में आप लोग साइड में जो रेट कलर के फंदे हैं उसको आप लोग रेट कलर से बुनियेगा और एक फंदे आपको यहाँ पिला बुनना है तो चार फंदे आपको पिला कलर से और फिर दो फंदे रेड गलर से और चार फंदे पिला कलर से और यहाँ पर यह रेड कलर के फंदे बन जाएंगे पिला वाला औरेट जो है वो भी रेट वोन आएगा और फिर जैसे इस रेविट में आपको किये हैं उसी तरह से आप लोग यहाँ पर दूसरा रेविट में करिएगा अब चोथी सलाई में आप लोग देखिए जो साइट के फंदे रेट कलर के हैं वो सारे रेट कलर से हम बुनेंगे फिर यहां से आपको पिला कलर के सारे फंदे बुन लेने हैं तीन, चार, बूल को आगे लाते जाएंगे पांच, छो, साथ, आठ, नो, दस, एक और आगे लाना है तो इके 11 फंदे पिला कलर से और फिर यहां पर बीच के फंदे को रेट बनाना है और फिर यहां 11 फंदे आपको इस रेविट में 11 फंदे पिला कलर से बनाना है प्रेंस पहुंच भी सलाई में आपको 4 फंदे साइड में रेट कलर से बनाना है और फिर यहां एक फंदे आपको पिला कलर को बढ़ाना है तो यह आप 11 से 12 फंदे बन जाएंगे पिला कलर का और आप लोग उल को आगे लाते जाएगा तो बारा फंदे पिला कलर से और फिर यहां पर रेट कलर के फंदे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, एक, छो और फिर यहां पर 12 फंदे पिला कलर से और उदर जो साइड के फंदे रेट कलर के हैं उसको हम रेट कलर से बनेंगे तो देखिए प्रेंस आप लोग 6 सलाई में उल्टी तरफ से 4 फंदे रेट कलर से बुनिएगा और दो फंदे हमको आगे पिला बनाना है पाँच छो साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा तो देखिए प्रेंस यहाँ पर आप लोग बारा तेरा फंदे बुनिएगा और यहाँ पर एक आपको रेट बनाना है पिला वाला जो है उसको रेट बना लेंगे और बीच में फिर जो फंदे है चार पंच पंच पंदे रेट और आगे फिर यहाँ पर दो पिला फिर यहाँ जो फंदे है तीन चार पांच छोग साथ आठ ना न शे कर सक दो घ्यारा से बारार पेचे हैं क्षाई सद्यूं कि यहां दो पुला है उसको एड से पहले में सकूरी सब्सक्राइरा को रूल को आगे लाते जाएंगे, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, यहां आगे इसको बढ़ाना है, तो 13 फंदे फिर पिला कलर से, और यहां फिर बीच में, पाँच फंदे, रेड कलर से, और 13 फंदे आपको पिला कलर से, दूसरा रेविट में, इसी तरह से आगे आपको करना है, फिर आठोई सलाई में देखिये, जो साइड में आपको, तीन फंदे रेड कलर से, और फिर यहां पर दो फंदे पिला कलर से, तो आप रेविट का यहां परक बनेगा तो फिर एक फंदे आपको रेड कलर से और दस फंदे पिला कलर से दो तीन चार पाँच छो साथ आठ नव दो चार छो आठ ठेक नव तो नव फंदे हमको यहां पर पिला कलर के बनाने है और बीच में आपको एक दो तीन चार पाँच पाँच रेड कलर से बनाने है पर आप लोगों को दो पिला एक रेड और नौ फंदे पिला और फिर यहां बीच में आपको दो तीन चार पाँच छो छो फंदे रेड कलर से और फिर यहां पर दो फंदे पिला कलर से और एक फंदे रेड कलर से और यहां नौ फंदे पिला कलर से और बाकी जो फंदे बचेंगे उसको हम रेड कलर से बुन लेंगे तो देखिये प्रेंट सबसीदी तरफ में आपको दो, चार, छो, साथ साथ फंदे रेड कलर से और यहाँ एक पिला ले लेंगे तो आट फंदे आपको red color से और याहां फिर तीन color आपको पिला बनाना है तीन फंदे को और फिर यहां पर दो फंदे red color से और पोंच फंदे पिला color से तीन चार एक पाँच तो पौंच पिला color से फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, एक, आठ, आठ फंदे आपको बीच में रेट कलर के बनाने हैं और तीन फंदे, फिर यहाँ पिला, फिर दो फंदे रेट और पांच फंदे पिला और जो बचेंगे उसको हम रेट से बुनेंगे पुल्टी तरफ में फ्रेंद देखिए, साइड में आपको पांच फंदे रेट कलर से और फिर एक, दो, तीन, चार, चार फंदे येलो कलर से फिर यहाँ आपको सारे फंदे कोरेट बनाना है, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तो बीच में आपको चार फंदे फिर रेट कलर से और चार फंदे येलो कलर से बुनना है, और वाकी जो इधर बचेंगे उसको आप लोग येलो कलर से बुनने जिएगा, तो यहां चार फंदे आपको पिला से बनाना है और फिर यहां जो फंदे बचेंगे उसको आप लोग रेट कलर से बुन लीजिएगा देखे फ्रेंज सब सीधी तरफ में आपको इधर साइड में रेट कलर के फंदे बुनने हैं तो यहां पर आपको दो फंदे येलो कलर से और फिर एक फंदे येलो कलर से और बीच के फंदे को आपको फिर यहां रेट कलर से बुनना है तो आपको यहां तक फिर रेट कलर से बुन लेना है और यहां जो चार फंदे हैं उसके आगे में आपको फिर येलो बनाना है जैसे आप लोग यहां करेंगे वैसे फिर आप लोगों को यहां पर करना है तो देखे फ्रेंस अब उल्टी तरफ में आपको साइड में छो फंदे रेट कलर से और यहाँ दो फंदे येलो कलर से और फिर बीच में दो फंदे रेट कलर से यहाँ पर फिर आप लोग दो फिला बनाईएगा और बारा फंदे बीच में आपको रेट कलर से बनाने हैं और फिर यहाँ पर आपको दो येलो कलर से और दो रेट कलर से और दो येलो कलर से और वाकी के फंदे रेड कलर से ताइड में आपको नौ फंदे रेड कलर से और दो फंदे पिला कलर से बीच में आपको चार फंदे रेड कलर से और फिर यहाँ पर दो फंदे आपको पिला कलर से और फिर बीच में जो फंदे हैं उसको आप लोग रेड बनाईएगा और फिर यहाँ आने के बाद आपको दो फंदे पिला कलर से चार फंदे रेड कलर से दो फंदे पिला कलर से और साइट के फंदे को आपको रेड कलर से बनाने है देखे फ्रेंस अब लोग आप लोग लास्ट सलाई में पंच फंदे रेड कलर से और एक फंदे फिला कलर से और फिर आपको यहाँ सारे फंदे को रेड बुन लेना है तो यह अब डिजैन बनके रेविट का ग्राफ पुरा हो गया है तो आप लोग अपने बच्चों के स्वेटर में इसे डालिएगा बहुत ही प्यारा यह रेविट बनकर लगता है तो आप लोग इसे जरूर बनाईएगा और बीच के फंदे को आपको रेड कलर से बुन लेना है और फिर यहाँ हम एक फंदे पिला बनाएंगे तो यह रेविट का करन बनकर तयार हो जाएगा एक फंदे पिला कलर से और जो फंदे बचे हैं उसको हम सारे फंदे को रेड कलर से बुन लेंगा देखिए फ्रेंस यह रेविट बनकर आप पुरा हो चुका है अगर आप लोगों को कुछ समझने में दिकत हो तो मुझे आप लोग कमेंट कर सकते हैं तो मैं आप वीडियो के ही समाप्त करते हूँ थेंक्स पोर वाचिंग मैं वीडियो